अलवल विधायक दीपक मंगला ने आज खादर शेत्र की गाउं शेकपुर नंगलिया खेड की पहरुका भुलडा में एक करोड बाहिस लाक रुपई की लागत से विविन विकास कारियों का शिला नियास किया विधायक दीपक मंगला ने कहा कि खादर शेत्र के गामों में कच्चे रास्तों को पक्का करने चौपाल का निर्माल करने के विकास कारियों को गती प्रदान की गए है विकास कारियों को पूरा होने से शेत्र के लोगों को सुविधा होगी उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल के कुशल नेत्रतों में विकासकारियों में कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी सरकार द्वारा विकासकारियों के लिए प्रयाप्त धनराशी उपलब्द करवाई जा रही है उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार में बिना किसी भेदभाव की सबका साथ सबका विकास निती के आधार पर विकास कारिये करवाय जा रही है। पलवल विधानसभा शेत्र में शिक्षा के स्तर में सुधार करने के लिए संस्कृत मॉडल स्कूल खोले जा रही है। गाउं दुधोला में श्री विश्व कर्मा कोशल विश्व द्यालाई खोलने का काम सरकार द्वारा किया गया है। मुक्य मंतरी मानने मनोडलाल कटर जी का बहुत दन्यवाद भी करता हूँ। हमारे इस छेत्र में विकास कारिये करवाने में कहीं कोई कसर नहीं चोड़ रखी और जो ये हमारा ये जो सारा खादर का चेत्र है ये चेत्र ऐसा चेत्र है जहां पर आने जाने के लिए भी रस्ता कोई नहीं था तो इन विकास कारियों के होने से निश्चित तोर पर हमारे छेतर के लोगों को सुवीधा होगी